लो आ गया पेंशन का पैसा। जी हाँ, दिव्यांगों की पेंशन भी सरकार ने जारी कर दी है। हालांकि काफ़ी पेंशन लाभार्थियों की पेंशन रिजेक्ट कर दी है। हम आपको ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर लाइव जानकारी देने जा रहे हैं प्रूफ के साथ। यहाँ पर आप देख सकते हैं, हमने जो लिस्ट है वहाँ का स्क्रीनशॉट यहाँ पर लिया हुआ है, जिसके बारे में आपको तमाम जानकारी हम देने जा रहे हैं। काफ़ी पेंशन लाभार्थियों की, जो दिव्यांग पेंशन लाभार्थी है, उनकी पेंशन रिजेक्ट की गई है और दोस्तों यहाँ पर पेंशन वैलिडेट भी की गई है। पेंशन सरकार ने तेईस सितंबर को जारी की थी, लेकिन उसी पेंशन को फिर तीन अक्टूबर को जारी कर दिया है। लेकिन अभी भी लाभार्थी के अकाउंट में पैसा नहीं आया है। पूरी लिस्ट हम आपको दिखाएंगे। अगर आप भी एक पेंशन लाभार्थी हैं और आपको पेंशन नहीं मिली है तो बने रहिएगा हमारे साथ, अंत तक वीडियो को देखते रहिएगा। सरकार की तरफ से बारह हज़ार रुपये तक यहाँ पर पेंशन जारी की गई है। यहाँ पर आप देख सकते हैं बारह हज़ार रुपये लिस्ट में भी दिखाए गए हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आपको तमाम जानकारी देते हैं। वह लिस्ट आपको दिखाते हैं क्यों पेंशन रिजेक्ट की जा रही है, पेंशन लाभार्थियों के अकाउंट में जो दिव्यांग पेंशन लाभार्थी हैं उनके अकाउंट में पेंशन आने में देरी क्यों हो रही है, तमाम जानकारी। वीडियो लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए। तो लिस्ट पर हम आ चुके हैं, आप यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर हमने इन पेंशन लाभार्थियों की जो मेन इंफॉर्मेशन है वह हाइड कर दी है। अब यहाँ पर सबसे पहले आप देख सकते हैं, यहाँ पर जो पेंशन का नेम है वह है दिव्यांग पेंशन। ठीक है, दिव्यांग पेंशन लाभार्थी को बारह हजार रुपये सरकार ने जारी किए थे सितंबर तेईस में। ठीक है, तेईस सितंबर तीन बजकर उन्नीस पी एम पर पैसा सरकार की तरफ से जारी किया गया था, लेकिन तेईस सितंबर पाँच बज के पचपन मिनट पर पीएम में यहाँ पर पेंशन को रिजेक्ट कर दिया गया है। लाइव आपके सामने है, प्रूफ आपके सामने है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। तेईस सितंबर को ही पेंशन सरकार की तरफ से जारी की गई और तेईस तारीख को ही रिजेक्ट की गई। अब यहाँ पर जो समय है, समय के अंतर है, तीन बजकर उन्नीस मिनट पर पेंशन जारी की गई और पाँच बजकर पचपन मिनट पर यह पेंशन रिजेक्ट कर दी गई। और यहाँ पर आप देख सकते हैं फंड स्टेटस पे ना लिखा हुआ है, यहाँ पर ट्रेजरी स्टेटस पर ना लिखा हुआ है और यहाँ पर भी, यहाँ पर भी आप देख सकते हैं फाइल स्टेटस, क्रेडिट स्टेटस, यहाँ पर सब पर यहाँ पर ना लिखा हुआ है। लेकिन अब यहाँ पर सरकार ने फिर से अक्टूबर तीन को, यानी कि तीन अक्टूबर को फिर से पेंशन जो है वैलिडेट करती है, इनकी सरकार की तरफ से पेंशन का पैसा जारी हो चुका है। इसी पेंशन लाभार्थी की पेंशन तेईस सितंबर को रिजेक्ट कर दी गई थी, लेकिन एक बार फिर से तीन अक्टूबर को इनकी पेंशन जारी कर दी है। यहाँ पर फंड स्टेटस पर आप देख सकते हैं इसको अप्रूवल भी मिल चुका है कल चार अक्टूबर। यहाँ पर आप तारीख देख सकते हैं, समय भी आप देख सकते हैं, चार अक्टूबर को इनकी पेंशन को दोस्तों रिलीज कर दिया गया है, अप्रूव कर दिया गया है एजेंसी द्वारा। अब treasury status pending for treasury signature, ठीक है, यहाँ पर भी जो ट्रेजरी के सिग्नेचर है पेंडिंग में है और चार अक्टूबर का यहाँ पर तारीख दिखा रहा है, समय आप देख सकते हैं, ठीक है। सेक्शन पे यहाँ पर ऑफ स्टेटस यहाँ पर अभी नहीं आया है, यहाँ पर अभी ना है, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो तारीख है पेंडिंग एट PFMS, इनकी जो फाइल स्टेटस है वह भी यहाँ पर अभी शो नहीं हुआ है। क्रेडिट स्टेटस यहाँ पर अभी वह भी शो नहीं हुआ, यहाँ पर पेंडिंग दिखा रहा है। यानी कि सरकार की तरफ से तो पेंशन जारी हो चुकी है, लेकिन अभी लाभार्थियों के बैंक अकाउंट में पेंशन नहीं आई है। हम आपको यहाँ पर जो क्रेडिट स्टेटस है इसकी भी हम आपको डिटेल दिखाएंगे और जो फाइनल स्टेटस है इसकी भी हम आपको जानकारी दिखाएंगे। जब सरकार पैसा जारी करेगी तो यहाँ पर क्या लिखा हुआ आएगा उसके बारे में भी हम आपको लाइव ही जानकारी देने जा रहे हैं। बने रहेगा, वीडियो को लाइक नहीं करें वीडियो को लाइक कर दीजिए, कोई भी सवाल सवाल करिएगा, ठीक है। आप सबसे पहले जानते हैं कि जो सरकार द्वारा तेईस सितंबर में पेंशन को रिजेक्ट किया गया था वह क्यों किया गया। देखिए, जो यहाँ पर तेईस सितंबर को पेंशन रिजेक्ट की गई, यह टेक्निकल इशू हो सकता है। जी हाँ, टेक्निकल इशू की वजह से सरकार जब पेंशन जारी करती है तो टेक्निकल इशू की वजह से पेंशन रिजेक्ट हो जाती है। इसमें कोई घबराने की बात नहीं है। अगर आप सही पेंशन लाभार्थी हैं, आप पात्र पेंशन लाभार्थी हैं तो आपको पेंशन जरूर मिलेगी। जैसे यहाँ पर तेईस सितंबर को पेंशन रिजेक्ट कर दी गई थी, उसके बाद यहाँ पर तीन अक्टूबर को पेंशन जारी की गई और फिर कल इसको अप्रूवल भी मिल चुका है बैंक के लिए। हालांकि अभी बैंक में पेंशन नहीं आई है। अब जब यहाँ पर पेंशन बैंक में आती है तो यहाँ पर क्या शो होता है, क्या लिखा हुआ आता है, उसके बारे में भी हम आपको बता देते हैं। अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दें। यहाँ पर क्या सेक्शन में पेंशन आती है, पहली बार यहाँ पर पेंशन को अप्रूवल मिलता है, फिर यहाँ पर एजेंसी द्वारा पेंशन को अप्रूवल मिलता है, उसके बाद यहाँ पर ट्रेजरी स्टेटस को भी अप्रूवल मिलता है और यहाँ पर सेक्शन ऑफ स्टेटस पर भी अप्रूवल मिलता है। यानी कि यहाँ पर एक, एक, दो, तीन, चार स्टेप में जाकर लाभार्थी को पेंशन मिलती है। जब यहाँ पर चार स्टेप पूरे हो जाते हैं तो यहाँ पर भी जो पेंशन है, पैसा है, वह हो जाता है। तीन हज़ार रुपये सरकार ने यहाँ पर जारी किए हैं। हालांकि तेईस सितंबर को यहाँ पर बारह हज़ार रुपये दिखा रहा था, जो कि हम आपको एक बार फिर से दिखा देते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं बारह हज़ार रुपये शो हो रहे थे, लेकिन यहाँ पर पेंशन आई है तीन हज़ार रुपये। अब यहाँ पर जब सरकार पेंशन आपकी जारी करेगी तो यहाँ पर पेंशन किस प्रकार से दिखाई देगी वह भी आप यहाँ पर देख लीजिए। देखिए, हमने यहाँ पर आपको बताया था, यहाँ पर तीन चार स्टेप आपको बताए थे, एक, दो, तीन और चार, ठीक है। तो यहाँ पर अप्रूवल यहाँ पर मिल चुका है, यहाँ पर मिल चुका है। हालांकि यह पेंशन जून महीने की है, लेकिन हम आपको एग्जाम्पल तो दिखा रहे हैं। फाइनल स्टेटस पर यहाँ पर ना था, क्रेडिट स्टेटस पर यहाँ पर ना था, लेकिन आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर बताया गया है कि बैंक रिसीव, जो पेंशन रिसीव हुई है सत्ताईस जून को, और यहाँ पर पेमेंट सक्सेस, ठीक है। तो जब सरकार आपके बैंक में पैसा जारी करेगी, आपके आपके बैंक में पैसा आएगा तो इस प्रकार का आपको यहाँ पर लिखा हुआ शो होगा। और यहाँ पर पूरी लिस्ट जो आप देख रहे हैं, यह लिस्ट आपको यहाँ पर शो हो जाएगी कि आपके अकाउंट में पेंशन जारी हो चुकी है, कितनी तारीख को पेंशन जारी हुई है वह भी आपको यहाँ पर दिखा देगा, किस अकाउंट में पेंशन जारी की हुई है वह भी यहाँ पर आपको दिखा देगा, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको यहाँ पर जानकारी शो हो जाएगी। जो divyang pension लाभार्थी हैं, अभी उन्हें पेंशन नहीं मिली है तो घबराइएगा नहीं, अब सरकार ने पेंशन का पैसा जारी करना शुरू कर दिया है। दस अक्टूबर, दस अक्टूबर तक सभी पेंशन लाभार्थियों को पेंशन का पैसा मिल जाएगा। जो आप जानकारी देख रहे हैं, यह जानकारी दोस्तों आप उत्तर प्रदेश की, जी हाँ दोस्तों, उत्तर प्रदेश की पेंशन आप देख रहे हैं, ठीक है। उत्तर प्रदेश की जानकारी हम आपको दे रहे हैं, उत्तर प्रदेश पेंशन आप यहाँ पर देख रहे हैं। अगर आपका कोई दूसरा राज्य है और आपको पेंशन नहीं मिली है तो आप कमेंट बॉक्स में जाकर अपने राज्य का नाम हमें जरूर बताइएगा, ताकि हम आपकी जानकारी भी आपको लाइव दिखा सकें। और जो हम आपको लाइव यहाँ पर जानकारी दिखा रहे हैं, यह pfms की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर हम आपको जानकारी दिखा रहे हैं, ठीक है। तो ये थी आपके लिए महत्वपूर्ण जानकारी। I hope आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। यदि आपका कोई भी सवाल है तो सवाल कर सकते हैं, आप सभी के सवालों के जवाब दिए जाएंगे। निवेदन यह करते हैं कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया, वीडियो को लाइक कर दें, वीडियो को जितना हो सके शेयर करिएगा, क्योंकि सभी जो divyang pension लाभार्थी परेशान हैं अपनी पेंशन को लेकर, ताकि उन्हें पता चल सके कि उनकी पेंशन अब आना शुरू हो चुकी है, उनकी टेंशन खत्म हो चुकी है और वह जल्दी अपनी पेंशन को भी प्राप्त कर सकें। तो निवेदन यही है कि वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, लाइक कर दीजिए और Yojana online 4u channel को आप जरूर सब्सक्राइब करिएगा, क्योंकि आपको इस चैनल के माध्यम से सही समय पर सही सटीक जानकारी दी जाती है। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।